Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Friends, अगर LG की inverter मॉडल वॉशिंग मशीन है, चाहे वो टॉप लोड वॉशिंग मशीन हो या फिर फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन हो, फुली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है, तो आप उसको कैसे रिपेयर कर सकते हैं। और आपके सामने भी अगर मोटर में कोई दिक्कत आ रही है, मोटर आपकी प्रॉपर तरीके से नहीं रन कर पा रही है, तब वहाँ पे क्या फॉल्ट होगा और उसको आप कैसे चेकआउट कर सकते हैं। अगर इन्वर्टर मॉडल वॉशिंग मशीन है LG की, चाहे वो टॉप लोड हो या फिर फ्रंट लोड हो, तो आपको कहना है इस वीडियो को कंप्लीट वॉच कर लेना है, जिससे कि मैं आपको जो इन्फॉर्मेशन दूँ वो अच्छे से समझ आ जाए। एक चीज़ का ध्यान रखना, आपको वीडियो को स्किप नहीं करना है, क्योंकि अगर आप वीडियो स्किप कर देंगे तो सारी इन्फॉर्मेशन आपको प्रॉपर तरीके से नहीं मिल पाएगी। तो आप वीडियो को कंप्लीट वॉच कर लें। ये जो आपके सामने वॉशिंग मशीन है वो LG की वॉशिंग मशीन है और टॉप लोड वॉशिंग मशीन है। तो ये जो है इन्वर्टर मॉडल वॉशिंग मशीन है और ये आपकी जो वॉशिंग मशीन है वो टेन के जी की वॉशिंग मशीन है। तो आपको मैं वो भी दिखा दूंगा कि इसमें क्या दिक्कत आ रही है और ये जो है प्रॉपर तरीके से वर्क क्यों नहीं कर पा रही। ये आप ये देख रहे हैं डायरेक्ट ड्राइव टेन के जी, मतलब साढ़े दस के जी की है ये, और इसमें जो है हैवी मशीन है, बड़ी मशीन है इसमें। तो इसमें क्या है, जो फॉल्ट आ रहा है वो आपके साथ शेयर करता हूँ। इसमें क्या है, सबसे पहले मैं आपको स्पिन ऑन करके दिखाता हूँ कि स्पिन जो है, आप स्पिन जब ऑन करेंगे तो उसके बाद इसमें जो प्रॉब्लम है वो आपके सामने फेस हो जाएगी कि इसमें क्या फॉल्ट है। तो यहाँ पे क्या है, मैंने इसको पावर ऑन कर दिया है। उसके बाद मैं आपको स्पिन जो मोड है, स्पिन स्पिन पे मतलब इसको ऑन करके दिखाता हूँ। स्पिन मोड पे इसको मैंने स्टार्ट कर दिया। उसके बाद आप जब कवर उठाएंगे तो वहाँ पे क्या है, जब कवर उठाएंगे तो डीई का एरर आएगा। तो आप मैग्नेट ले लें जिससे कि वहाँ पे क्या है एरर कोड जो है वो रिमूव हो जाए। और ये आप देख रहे हैं आपके सामने जो वॉशिंग मशीन चल रही है स्पिन मोड पे, ये बहुत ज़्यादा अटक अटक के चल रही है। इसकी मोटर जो है प्रॉपर तरीके से नहीं चल पा रही, इसी वजह से ये दिक्कत आ रही है कि कपड़े वॉश नहीं करती है और स्पिन भी नहीं करती है। तो यहाँ पर जो प्रॉब्लम है वो आपके सामने आप देख ही रहे हैं कि इसका जो ड्रम है वो प्रॉपर तरीके से नहीं घूम पा रहा है और इसमें क्या है अटक अटक के चल रहा है। तो जो आपकी इन्वर्टर मॉडल वॉशिंग मशीन है LG की, अगर टेन के जी है और उसमें क्या है कॉयल वाली मोटर है, वो भी मैं आपके साथ अभी दिखाऊंगा कि आप उसको कैसे, मतलब मोटर जो होती है इसमें इन्वर्टर मॉडल में कुछ मशीन ऐसी हैं उनमें क्या है मोटर भी चेंज होती है, कॉयल वाली मोटर होती है। तो ये जो है आप देख रहे हैं यहाँ पे जो दिक्कत आई है मोटर की वो ये आई है कि इसमें हम जब इसको ऑन करते हैं तो ये अटक अटक के चल रही है। और मैंने ये मैग्नेट इस वजह से लगाया है क्योंकि वहाँ पे क्या होता है, अगर मैग्नेट नहीं लगाएंगे तो वहाँ पे डीई का एरर कोड शो होगा, तो इसी वजह से आपको नहीं समझ आएगा कि ये कैसे चला। तो मैंने क्या है कवर उठा दिया, उसके बाद इसको मैग्नेट लगा दिया। तो आप भी इस तरीके से मैग्नेट लगा सकते हैं। वहाँ पे डोर की जो सेंस करती है पीसीबी, तो वो आप जब डोर सेंस कर लेगी तो उसके बाद ये मशीन चलना स्टार्ट हो जाएगी। तो आप इस तरीके से इसको काम कर सकते हैं कि आप उसमें आप एक मैग्नेट रखें अपने पास, जिससे कि वहाँ पे जब आप डोर उठाएंगे तो आपको जो प्रॉब्लम है वो अच्छे से समझ आ जाए। क्योंकि वहाँ पे क्या होता है, आपको दिखाने के लिए और भी मैंने किया था कि वहाँ पे शीशा लगा होता है, तो इस वजह से तो कैमरा अच्छे से कैप्चर नहीं कर पाता, तो मैंने इसलिए मैग्नेट यहाँ पर लगा दिया, जिससे कि जो मोटर है वो आपको दिख रही है कि वो कैसे काम कर रही है, क्यों अटक रही है और क्या फॉल्ट है वहाँ पे।
तो अभी क्या है, मैं इसको आपको नीचे लिटा के उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये जो मशीन है मैंने इसको नीचे कर दिया है, लिटा दिया है, जिससे कि आपको जो प्रॉब्लम है वो अच्छे से समझ आ जाए। इस मशीन को पहले आपको इसको लिटा देना है, उसके बाद जो पैनल है इसको पैनल को रिमूव कर देना है। उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि ये जो पैनल है मैंने रिमूव कर दिया। उसके बाद आप जो देखेंगे यहाँ पर क्या होता है, एक सेंसर लगा होता है। inverter मॉडल की जो washing machine होती है, जैसे कि आप एयर कंडीशन में देखते हैं वहाँ पे सेंसर लगा होता है, पीसीबी कमांड देती है आउटडोर यूनिट पे, वही मतलब ये सेंसर होता है, मतलब एक सेंसर होता है। ये क्या है, स्पीड कंट्रोल करता है और इसी के अकॉर्डिंग ये मोटर चलती है। तो इसे हॉल सेंसर बोला जाता है। ये सेंसर जो होता है मतलब मोटर में लगा होता है, मोटर के पास में। वो भी मैं आपको दिखाऊंगा कि आप इसको कैसे रिप्लेस कर सकते हैं और यहाँ पे अगर वोल्टेज नहीं आ रहे हैं तब वहाँ पे क्या फॉल्ट होगा। तो अभी क्या है, ये जो सेंसर है सेंसर को आप रिप्लेस कर दें, क्योंकि वहाँ पे क्या होता है सेंसर सेंस नहीं कर पाता है, तब ये दिक्कत आती है कि आपका हो सकता है मोटर इसी वजह से नहीं चलता हो, या फिर आपका जो सेंसर है वो वोल्टेज मतलब पीसीबी वोल्टेज ऑन नहीं कर रही, तब वहाँ पे क्या आपका पीसी वोल्टेज ऑन नहीं कर रही तब भी सेंसर काम नहीं करेगा, या फिर आपका वायर कट है फिर भी ये काम नहीं करेगा। तो वोल्टेज कितने आते हैं वो भी मैं आपको प्रैक्टिकली सब दिखाऊंगा, प्रैक्टिकली करके दिखाऊंगा। और इसके सबसे पहले मैं आपको इसको रिमूव करके दिखाता हूँ। ये जो होता है सब कुछ रिमूव करके दिखाऊंगा। ये जो है यहाँ पर जैक लगाया है, पीसीबी से जैक आया है, इसके अंदर सेंसर लगा है। तो इसको क्या है, सबसे पहले इसको ओपन कर लेना है। इसको आप इसको नट को रिमूव कर दें। उसके बाद जो नट को रिमूव कर देंगे उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि इसके अंदर एक कॉयल होती है जो मोटर लगी होती है, तो उसमें क्या है कॉयल टाइप होती है। तो इसको क्या है आप चाबी लेना है, उसके बाद इसको अच्छे से खोल देना है, कोई दिक्कत नहीं है, ईजिली तरीके से खुल जाता है, कोई दिक्कत नहीं। अगर ज़्यादा हार्ड खुलता है तो आप थोड़ा बहुत ऐसा करें ऑयल वगैरह डाल दें, उसके बाद ये ईजिली खुल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो किसका इसको क्या है मैंने रिमूव कर दिया। इसको रिमूव करके उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि इसके अंदर जो नट होते हैं वो छः नट लगे होते हैं। तो मैंने क्या है इसको पहले से ही ओपन करके रखा जिससे कि आपका टाइम ज़्यादा ज़ाया ना हो। तो आप इस तरीके से इसको रिमूव करते हैं, इसको आराम से आप खिसका सकते हैं, बाहर की साइड अपनी तरफ खींचेंगे, उसके बाद ये आपका निकल आएगा। थोड़ा सा बस हिला डुला के आप निकाल सकते हैं, कोई ज़्यादा टफ नहीं है, ईजिली तरीके से ये बाहर आ जाता है। तो आप इस तरीके से इसके जो सामने पैनल है इसको आप ओपन कर दें, ये जो ऊपर का पैनल है। उसके बाद क्या है यहाँ पे छः नट लगे होते हैं जो आप देख रहे हैं। ये जो होता है मैग्नेट होता है, मतलब ये जो मैग्नेट होता है इसी वजह से मतलब ये मैग्नेटिक बनाती है और ये कॉयल तभी चलती है, तो इसी वजह से ये ऊपर लगा होता है। तो आप क्या करें, उसके बाद ये जो कॉयल है आप कॉयल देख रहे हैं, यहाँ पे तीन नट लगे होते हैं, तीन मैंने रिमूव कर दिए और तीन और इसके लगे हैं जो आपके सामने दिख रहे हैं। छह नट टोटल होते हैं इसमें। तो आपको जो नट है वो सारे रिमूव कर देना। और एक चीज़ का ध्यान रखना है, ये जो नट है आपको टामी से ही खोलना है, जो गोटी होती है उसी से खोलना है। आठ के दस के नट आते हैं, तो आप उसकी साइज की आप गोटी लें, उसके बाद इसको रिमूव कर दें। अगर आप चाबी से खोलते हैं तो वहाँ पे क्या होता है, कॉयल जो होती है कॉयल रगस खा जाती है, कॉयल आपकी कट सकती है, तो वहाँ पे और ज़्यादा नुकसान हो जाता है, हो जाएगा। तो आप क्या करें, उसको देख लें कि आप टामी का ही यूज करें, या फिर आप ऐसा कर सकते हैं थोड़े इसको टामी से खोल दें, उसके बाद आप चाबी से खोल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। मैंने क्या है पहले ही लूज़ करके रखे हैं, तो मैं इस तरीके से इसको आपको ओपन करके फिर दिखाता हूँ कि आप इसको कैसे खोल सकते हैं। तो इस तरीके से आप ज़्यादा बेटर है कि टामी का यूज़ करें और उससे खोलें और अच्छे से ये खोल जाएंगे। तो आप मैंने क्या है ये सारे नट खोल दिए, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे क्या है, सारे नट खोल दिए, इसके बाद ये जो कॉयल है आप इसको बाहर निकाल दें, कॉयल जो है सारी बाहर निकल जाएगी। ये कॉयल बाहर निकल के उसके बैक साइड में आपको दिखाऊंगा, ये जो होता है ये सेंसर होता है, ये सेंसर स्पीड को सेंस करता है। यहाँ से क्या है, इस जैक को रिमूव कर दें पहले आप, ये जैक निकाल दें, मोटर का जैक है। उसके बाद ये वाला जो जैक है वो उसका है सेंसर का। ये सेंसर कैसे निकलता है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। इस सेंसर का जो काम है वो भी मैं आपको बताऊंगा। इस सेंसर का ये काम है कि इस मोटर की स्पीड को सेंस करता है, इसी के अकॉर्डिंग मोटर चलती है। तो ये सेंसर होता है, इस लॉक पे अटैच होता है। ये आप देख रहे हैं, ये जो लॉक है इसके और इसकी जो कॉयल पे लॉक है उन्हीं में ये अटैच होता है। तो आप इजीली तरीके से इसको प्रेस करेंगे, ये बाहर रिमूव हो जाएगा आसानी से, कोई ज़्यादा टफ नहीं। इस तरीके से ये लगता है और एक लॉक नीचे होता है, इसको थोड़ा आप प्रेस करेंगे तो ये लॉक बैठ जाएंगे। और इसी तरह के तरीके से आपको इसको रिमूव करता है जिसके सेंसर टूटे ना और इसका लॉक भी कोई नहीं टूटना चाहिए, वरना लूजिंग रहेगी तो फिर मोटर चलेगी तो आपका सेंसर निकल के गिर सकता है। यहाँ पर क्या है, ये जो जैक है, जैक आप इस तरीके से रिमूव कर सकते हैं और इस सेंसर को मैं रिप्लेस करके दोबारा मैं आपको दिखाता हूँ। ये जो है न्यू सेंसर है। तो यहाँ पे क्या है, इस सेंसर को मैं आपको अटैच करके दिखाता हूँ। ये सेंसर जो है आप इजीली तरीके से स्पेयर पार्ट की शॉप पे मिल सकते हैं, अगर नहीं मिलते हैं तो आप सर्विस सेंटर से भी इसको मंगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, वरना आपको टेक्नीशियन ला के दे देगा ये। तो ये सेंसर जो है न्यू सेंसर है, सेंसर की वजह से मोटर क्या होती है, गड़बड़ करती है, मोटर नहीं चल पाती है प्रॉपर तरीके से, तभी ये दिक्कत आती है। तो यहाँ पे क्या है, इस सेंसर को भी इसी तरीके से आप अटैच करें, जो लॉग है आप लॉग देख रहे हैं। और सेंसर जब लाना है तो सेम लाना है, LG का ही होना चाहिए। अगर आपकी LG washing machine है inverter मॉडल तो LG का, या फिर सैमसंग की है तो सैमसंग की। तो आप इस तरीके से इसको अटैच कर सकते हैं। उसके बाद जब अटैच करेंगे उसके बाद मोटर लगाएंगे। और ये जो है लॉक, ध्यान रखना है, लॉक अच्छे से प्रेस करना है, वरना दिक्कत हो सकती है। तो आप लॉक इस तरीके से प्रेस करके बैठा सकते हैं। ये फिट अपने आप भी हो जाए, कोई दिक्कत नहीं, बस लॉक आ जाना चाहिए इसमें लोगों में। उसके बाद ये जैक जो है, जैक लगा दें। इसके बाद जब जैक लगा देंगे उसके बाद आप क्या करें, मशीन जो इसकी है इसको फिट करके उसके बाद जब फिट कर देंगे उसके बाद आप इसको चलाएंगे। और एक चीज़ का ध्यान रखना है, जिस तरीके से आपने इसको ओपन किया है उसी तरीके से आप इसको टाइट करेंगे अच्छे से। तो यहाँ पे क्या है, इस तरीके से आप इसको रखें। उसके बाद जो इसके नट है, छः नट होते हैं, तो नट वो आपको ध्यान से उसी तरीके से लगा देना। और सेंसर जिस रुख पे है उसी को आपको वहीं पे लगाना है, जिससे कि वहाँ पे कोई दिक्कत नहीं हो। तो यहाँ पे क्या है, मैंने कंप्लीट इसको टाइट कर दिया। उसके बाद ये जो नट है इसको भी लगा दिया। उसके बाद मैंने मशीन जो है ऑन की। मशीन ऑन करने के बाद मैं आपको दिखा रहा हूँ इसके सामने ये क्या दिक्कत आ रही है। तो यहाँ पे क्या है, मशीन जो है आप इसको मतलब अच्छे से टाइट करके उसके बाद इसको मशीन को ऊपर की साइड लेना है, जिससे कि आपको मैं चला के दिखाऊं। तो मशीन जो है, मशीन ऊपर लेते हैं। उसके बाद मैं आपको ये जो प्रोग्राम है वो आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे क्या है, हम जब इसको सप्लाई देंगे, सप्लाई देके उसके बाद मैं ऑन करूँगा। यहाँ पे क्या है, ऑन करता हूँ। उसके बाद क्या है, हम स्पिन मोड पे फिर से दोबारा इसको स्टार्ट करते हैं और आपको दिखाते हैं कि इसमें क्या फॉल्ट है।
कि सेंसर का फॉल्ट था या फिर अदर कोई फॉल्ट है। तो वो मैंने सेंसर मतलब चेंज कर दिया, रिप्लेस कर दिया और फिर भी यही दिक्कत है मशीन मशीन वैसे ही अटक रही है, वैसे ही चल रही है, मोटर प्रॉपर तरीके से नहीं चल पा रही, ये दिक्कत आ रही है। अब मैं आपको ये चीज़ आपको गाइड करूँगा कि आप इसको कैसे चेकआउट कर सकते हैं और इसकी जो सप्लाई है पीसीबी आउट कर रही है या नहीं कर रही है, वो आपके साथ शेयर करूँगा। और उसके बाद अगर पीसीबी सप्लाई आउट नहीं कर रही तो वहाँ पे क्या फॉल्ट हो सकता है वो भी मैं आपको बताऊँगा। तो ये आपके सामने पीसीबी है। पीसीबी जो है इसका जैक को रिमूव करना है, उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा कि जो सेंसर होता है उसमें क्या है, चार वायर लगे होते हैं और जो बीच वाला जो पॉइंट होता है इसके सेंसर में वो बिल्कुल ही खाली होता है, इससे कोई मतलब नहीं होता है। तो यहाँ पे क्या है, ये सेंसर मैं पीसीबी दिखाऊंगा कि पीसीबी सप्लाई आउट कर रही है या फिर नहीं कर रही है, वहाँ तक नीचे तक जो ऑल सेंसर है उसमें सप्लाई पहुँच रही है या फिर नहीं पहुँच रही। उस सप्लाई होती है वो डीसी वोल्ट पे वर्क करता है। आपका कुछ सेंसर होते हैं पंद्रह डीसी वोल्ट पे चलते हैं, कुछ सेंसर ऐसे होते हैं जो नौ डीसी वोल्ट पे चलते हैं, कुछ ऐसे होते हैं सोलह डीसी वोल्ट पे चलते हैं। ये जो सेंसर है मैं इसका प्रैक्टिकली आपको दिखाऊंगा। ये बीच वाली जो है वो फ्री रहती है और साइडों से इसमें सप्लाई आती है, वो डीसी सप्लाई आती है। आपका इस चीज़ का ध्यान रखना है हमेशा, जब भी चेक करें तो आप इन्वर्टर मॉडल जो होती है वो डीसी पे ही वर्क करती है। तो यहाँ पे क्या है, ये जो दोनों पिन है आपको यहाँ पे रखना है और बीच वाला जो पॉइंट होता है वो खाली होता है, वो मैं आपको नीचे दिखाऊंगा। इसमें जैक लगा के, ये जो जैक है यहाँ पे जैक लगा के उसके बाद जो नीचे सेंसर में लगाया जैक वो निकाल के उसके बाद मैं आपको सप्लाई चेक कट करके दिखाऊंगा प्रैक्टिकली। तो ये जो सेंस, ये जो जैक है पीसीबी में लगा दें, उसके बाद आप क्या करें, नीचे जाएं, नीचे साइड से वोल्टेज मीटर लें। अच्छे, अच्छी कंपनी का वोल्टेज मीटर लेना है आपको, एक चीज़ का ध्यान रखना है क्योंकि वहाँ पे क्या होता है, अगर लोकल वहाँ पे होता है मीटर तो दिक्कत आती है। तो क्या करें, अच्छी कंपनी का आपका मल्टीमीटर होना चाहिए। तो यहाँ पे क्या है, मैंने सब कुछ एकदम कर लिया, उसके बाद इसका जैक है वो भी निकाल दिया। यहाँ पर मैं क्या है इसको यहाँ पे दोनों पिने अटैच करके उसके बाद मैंने वोल्टेज मीटर जो है डीसी वोल्ट पे सेट कर दिया है। इस तरीके से ये लगता है, इस चीज़ का ध्यान रखना है। ये आप देख रहे हैं वो कंपनी ने मतलब निशान मार के भी दिया है इस चीज़ का। तो ये जो है वोल्टेज यहाँ पे देखना है और आपको जो इस साइड होता है डीसी वोल्ट आते हैं। बीच वाली जो पिन देख रहे हैं आप बिल्कुल ही खाली, उसमें कोई वायर वगैरह नहीं है, वो बस ऐसे ही अटैच करने के लिए है जैक। तो एक इस साइड रखाना है और एक इस साइड, उसके बाद आपको वोल्टेज देखना है। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे जो वोल्टेज शो हो रहे हैं वो छः वोल्टेज शो हो रहे हैं। छः वोल्टेज शो हो रहे हैं तो हो सकता है आपका वायर कहीं से कट हो या फिर आपकी पीसीबी जो है सप्लाई और प्रॉपर तरीके से नहीं कर पा रही, हो सकता है आपकी पीसीबी में ही फॉल्ट हो। तो इसका जो सेंसर है, सेंसर बिल्कुल ठीक है, इससे पहले जो चेंज किया था वो भी सेंसर ठीक था। तो इस तरीके से आप पहले तो वोल्टेज चेक करें कि आपकी पीसीबी वोल्टेज आउट कर रही है या फिर नहीं कर रही। अगर वोल्टेज आउट नहीं कर रही तो हो सकता है आपकी पीसीबी में फॉल्ट हो। तो यहाँ तक मैंने देख लिया कि इसके जो वोल्टेज है वो सात छः इस तरीके से डीसी वोल्ट यहाँ पर शो हो रहे हैं। तो ये जो वोल्टेज है कम शो हो रहे हैं, यहाँ पर होना चाहिए फिफ्टीन या सिक्सटीन या फिर नाइन वोल्ट डीसी शो होना चाहिए। तो वो भी मैं आपको जब पीसीबी चेंज करके दिखाऊंगा उसके बाद आपको दिखाऊँगा कि वोल्टेज कितने शो हो रहे हैं। तो अगर वायरिंग में कोई दिक्कत है या वायरिंग में कोई कंफ्यूजन है तो आप उसको कैसे चेकआउट कर सकते हैं। तो यहाँ पे क्या है, ये जैक होता है, इस जैक को आप रिमूव कर दें। जैक है, जैक को आप रिमूव करते हैं, उसके बाद हो सकता है आपकी वायरिंग कटी हो तो इस वजह से वहाँ पे वोल्टेज प्रॉपर तरीके से नहीं पहुँच रहे हैं, या फिर आपका जो जैक है हो सकता है वायरिंग कहीं से लूज हो, इसी वजह से ये दिक्कत आ रही है। तो आप क्या करें, इस जैक को रिमूव कर दें, उसके बाद वहाँ पे वोल्टेज चेक करें कि आपके जो पीसीबी में जहाँ पे आप जैक अटैच करते हैं तो वहाँ पे आप वोल्टेज चेक करें कि आपके वोल्टेज प्रॉपर तरीके से वहाँ तक आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं। पहले तो आप ऐसे ही देख लें, हो सकता है वोल्टेज ठीक आते हो, बट यहाँ पर ठीक नहीं आ रहे हैं। आप देख रहे हैं चार पाँच इस तरीके से वोल्टेज यहाँ पर शो हो रहे हैं। तो ये डीसी वोल्ट है, आप देख रहे हैं छः से सात वोल्टेज आ रहे हैं, वही वोल्टेज आ रहे हैं जो नीचे आ रहे थे। उसके बाद आपको क्या करना है, ये जो जैक है इस जैक को रिमूव करके उसके बाद आप वोल्टेज यहाँ पर चेक करें। तो ये जैक जो है, इस जैक को आप निकाल निकाल के बाहर, उसके बाद आप देख रहे हैं यहाँ पर हो सकता है इसके वायर जो हो लूज हो, इस वजह से ये दिक्कत हो रही हो। तो यहाँ पर क्या है, इस तरीके से आप वोल्टेज चेक करेंगे, उसके बाद आप देखेंगे तो यहाँ पे क्या है छः सात वोल्ट डीसी आ रहे हैं। तो डीसी वोल्ट अगर यहाँ से कम मिल रहे हैं तो आपकी पीसीबी में फॉल्ट है। तो आप अगर पीसीबी में फॉल्ट है तो पीसीबी आप रिपेयर करा सकते हैं, रिपेयर कर सकते हैं, उसके बाद आप लगा सकते हैं। तो यहाँ पे क्या है, मैंने क्या है न्यू पीसीबी मतलब मेरे पास एक और है, उसके बाद मैं आपको चेकआउट करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पे क्या है, मेरे पास एक दूसरी पीसीबी है। तो पीसीबी आप इस तरीके से इसको कनेक्शन कर दें, जैसे जो जैक जहाँ पे है वैसे उसी तरीके से इसको अटैच कर दें। उसके बाद मैं आपको जो मशीन है इसको मैं आपको ऑन करके दिखाता हूँ। तो ये जो मतलब पीसीबी मैंने चेंज कर दी, उसके बाद मैं आपको जो जैक टू जैक ही आएगा, ऐसा नहीं कि आप कोई सा जैक किसी और पोर्ट में लगा दें। सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे सप्लाई देख लेना है, आपको ऑन करके देख रहे हैं आप 15 या 16 वोल्ट होना चाहिए डीसी वोल्ट। तो यहाँ तक क्या है, सप्लाई आ रही है हमारी प्रॉपर तरीके से, कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पर सप्लाई अच्छे से मिल रही है। अब मैं नीचे आपको दिखाता हूँ कि ये मशीन मतलब आपकी ऑन हो रही है या फिर नहीं चल रही है। तो अभी यहाँ पे जो सप्लाई है मतलब एकदम ठीक आ रही है, ऑन कर रही है पीसीबी, न्यू पीसीबी है ये। तो मैंने क्या है न्यू पीसीबी इंस्टॉल की, उसके बाद आप देख रहे हैं वोल्टेज भी एकदम प्रॉपर तरीके से 16 वोल्ट यहाँ पर शो हो रहे हैं। तो आप इस तरीके से इसको वोल्टेज चेक करें, उसके बाद ये जैक अटैच करें, उसके बाद पीसीबी जो है उसको ऑन करें। तो आप वॉश मोड पर भी चलाएं या फिर इस मोड पर भी चलाएं, वो भी मैं आप तरीका बता दूंगा कि आप उसको कैसे चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको डीसी वोल्ट चेकआउट करना है। तो ये पीसीबी है, पीसीबी को मैंने लगा दिया। उसके बाद यहाँ पे मैग्नेट आपको लगा के फिर मैं दिखाता हूँ। तो मैग्नेट आप लगा दें जिससे कि वहाँ पे क्या है डोर डी ई का एरर कोड शो ना हो, क्योंकि अगर वहाँ पे एरर कोड शो होगा तो आपकी मशीन नहीं चलेगी। जाहिर सी बात है जब एरर कोड शो होता है तो वहाँ पे मशीन आपकी ऑन नहीं होगी। तो यहाँ से क्या है पावर ऑन करें, उसके बाद मैंने जो है आपको ऑन करके दिखाता हूँ। तो यहाँ से क्या है स्टार्ट कर दें इसको। जब आप स्टार्ट कर देंगे उसके बाद क्या करेंगे, इससे जो मशीन है मशीन चलना स्टार्ट हो जाएगी। यहाँ पे क्या है मैग्नेट ले लें, मैग्नेट लगा लें, उसके बाद ये जो दिक्कत है वो दूर हो जाएगी। और अगर आपका वॉश पे चला रहे हैं तो आप क्या करें, यहाँ पे क्या है पानी की दिक्कत होगी तो आप प्रेशर जो प्रेशर स्विच होता है जो वाटर लेवल सेंस करता है तो उसमें क्या करें, एयर भर दें या फिर आप उसको फूंक सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो मैंने क्या किया, यहाँ पानी नहीं डाला, उसको फूंक दिया है। उसके बाद ये मशीन जो है ऑन हो गई, स्टार्ट हो गई, दोनों साइड अच्छे से ये मोटर चल रही, कोई दिक्कत नहीं है। तो आप इस तरीके से इसमें मतलब देख सकते हैं। और वहाँ पे क्या है, जो प्रेशर स्विच है उसमें एयर भर दें, उसके बाद आप मुंह से एयर भर सकते हैं या फिर आप सिरिंज लें, उससे आप एयर प्रेशर दे सकते हैं। तो ये क्या है, जब वाटर लेवल सेंस कर ली उसके बाद मोटर ऑन हो जाएगी। तो जो दिक्कत थी आपके सामने मतलब ठीक हो गई, बिल्कुल ही ये प्रॉब्लम नहीं आ रही है जो मतलब प्रॉब्लम आ रही थी अटक अटक के चल रही थी। अभी ये दोनों तरफ अच्छे से चल रही है, कोई दिक्कत नहीं है। तो आप इस तरीके से इसको चेकआउट कर सकते हैं स्टेप बाय स्टेप। तो फ्रेंड्स अगर ये वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर दो, अगर चैनल पर न्यू विजिट किया चैनल को सब्सक्राइब कर दो। Thank you for watching.